Jai Hind everyone, my name is Gagandeep and I welcome you all on our YouTube channel Proud Group of NCC। आज की क्लास का जो क्वेश्चन है वो ये है कि what are the aims of drill, यानी कि ड्रिल के क्या लक्ष्य होते हैं, ड्रिल क्यों कराई जाती है। The aims of drill are to inculcate a sense of discipline, यानी कि इनकलकेट मतलब होता है किसी के अंदर किसी चीज़ को पैदा करना, डिसिप्लिन मतलब यहाँ पे अनुशासन होता है, तो अनुशासन की भावना को पैदा करने के लिए ड्रिल कराई जाती है, ये ड्रिल का लक्ष्य होता है। इसके अलावा इम्प्रूव बियरिंग, बियरिंग को इम्प्रूव करने के लिए ड्रिल कराई जाती है। Smartness in appearance and turnout, जो हमारा अपीयरेंस है कि किस तरीके से हम दिखाई देते हैं, हमने यूनिफॉर्म कैसे पहन रखी है, हम चलते कैसे हैं, वो हमारा टर्न आउट कैसा है, उस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए, उस चीज़ में स्मार्टनेस लाने के लिए ड्रिल कराई जाती है, ये ड्रिल का लक्ष्य होता है। To create a self confidence, आत्मविश्वास को पैदा करने के लिए ड्रिल कराई जाती है। और to develop the quality of immediate and implicit obedience to orders, और ये डेवलप करने के लिए, ये क्वालिटी डेवलप करने के लिए कि हमें जो भी ऑर्डर दिए जाते हैं उन्हें हम तुरंत प्रभाव से और अच्छे तरीके से किस तरीके से लागू कर सकते हैं, किस तरीके से उन्हें फॉलो कर सकते हैं, इस चीज़ के लिए भी ड्रिल कराई जाती है। तो ये एम्स होते हैं ड्रिल के, to inculcate a sense of discipline, improve bearing, smartness in appearance and turnout, to create self confidence and to develop the quality of immediate and implicit obedience to order. अब आपके लिए क्वेश्चन है, आज की जो वीडियो है इसके कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि ncc का मोटो क्या है। ncc का मोटो क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत। Thank you very much.